हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel all in one solution in Hindi में। दोस्तों, मैं हूं Neeraj Arya. दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको धरण पन्ना, धरण पन्ना, नाभि टलना या नाभ टिकना, नाभ डिगने का पहचान और सटीक इलाज बताऊंगा आज मैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगा कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी आपको सबसे पहले सबसे जल्दी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नाभि टलना या नाभ डिगना बहुत ही खतरनाक बीमारी है, जिससे बहुत सारी दिक्कत आती है, भूख कम हो जाती है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आज को आप बताऊंगा। जो सबसे पहले बात करें नाभि टलने के लक्षण और निवारण, खास निवारण के उपाय। पहले जानेंगे क्या है ये नाभि टलना। दोस्तों, नाभि डिगना, नाभि शरीर का केंद्र बिंदु माना जाता है। जो हमारी नाभि होती है वो वाला एरिया पेट पर। अक्सर दोस्तों देखा गया है कि व्यक्ति अचानक कोई वजन उठाने पर या छुटके झुकने पर या मतलब झुकने पर पेट की नाभि की नसों में हलचल होने से कभी नाभि टल जाती है, जिसे कहते हैं नाभ डिग जाना, जिससे दोस्तों नाभि केंद्र घुरी अपनी जगह से थोड़ा हट जाती है। पुरुषों की नावल या नाभि बाईं तरफ से हटती है और स्त्रियों की नाभि हमेशा दाईं तरफ से हटती है। दोस्तों अब बात करेंगे नाभि टलने पर लक्षण क्या हैं, आपको पता कैसे चलेगा कि नाभि टल गई है, नाभ डिग गई है आपकी। दोस्तों इसकी पहचान है पेट में जलन, नंबर दो हल्का तेज दर्द, नंबर तीन फेफड़ों हृदय पर असर पड़ना, नंबर चार पेट पाचन पर असर पड़ना, नंबर पाँच भूख का अचानक कम होना, नंबर छः हल्का बुखार महसूस करना, नंबर सात आमाशय अग्नाशय पर प्रभाव पड़ना, नंबर आठ <clears throat> शरीर का टूटना यानी आलस्य में अपने आप को आना, नंबर नौ शरीर की ऊर्जा स्फूर्ति फुर्ती खत्म हो जाना और स्फूर्ति की कमी महसूस करना। दोस्तों ये तो हुई इसकी पहचान। अब बात करेंगे कि हम आसानी से कैसे इसको निकालेंगे।
तो दोस्तों, सुबह उठकर बिना कुछ खाए पिए पाँच तरीके हैं जो आप इसको सही कर सकते हैं। जिसमें नंबर एक बात करेंगे दोस्तों, चटाई बिछाकर ज़मीन पर पेट के बल लेट जाएँ और पैर के पीछे पीठ की तरफ़ मोड़कर दाएँ हाथ से बाएँ पाँव का अंगूठा और बाएँ हाथ के दाएँ पाँव का अंगूठा पकड़कर नाभि खिंचाओ धीरे धीरे खिंचाव बनाएँ। धनुष की मुद्रा में दो मिनट रुकें, फिर धीरे धीरे पाँव सीधे करें और रुकी हुई साँसें छोड़ें। इसी तरह दोबारा लंबी सांस लें और यही प्रक्रिया तीन से चार बार करें। दोस्तों, नंबर दो है इसका तरीका। तड़के उठकर सुबह बिना किसी से बात किए लकड़ी की चारपाई पर एक पहिया, खाली चारपाई की टांग ज़मीन पर लेटकर नाभि के ऊपर पाँच मिनट तक रखें। मतलब ज़मीन पर लेट जाएँ और जो खाट होती है खटिया, उसका एक पाया ले उठा के उसको अपनी नाभि के ऊपर पाँच मिनट तक रख ले। इस दौरान लंबी लंबी साँसें लेते रहें और फिर साँसें छोड़ें। इससे धरण नाभि अपने स्थिति में आने लगती है। दोस्तों, इसका नंबर तीन उपाय है जो मैं बताऊँगा आपको। सुबह बिना कुछ खाए पिए पार्क में या घर में बने किसी बिंब आदि में देर तक लटके, हाथ थकने पर एक मिनट का आराम करें, फिर लटकें और अपनी जो है ये पुशअप मारने हैं। शरीर का पूरा वज़न ऊपर की तरफ़ उठाएँ, यह तरीका नाभि क्षरण में असरदारक है, बहुत असर करता है। दोस्तों, नंबर पाँच की बात, चार की बात करेंगे। पार्क में बने लोहे के नल, झूले के नल आदि में लटकें, फिर हाथ पाँव को ज़ोर ज़ोर से लटकाएँ, हाथ थकने पर उतरें, फिर लटकें, पाँव को ज़ोर ज़ोर से ज़मीन की तरफ़ झटकें, इससे नाभि पहले वाली स्थिति में आ जाती है। दोस्तों, नंबर पाँच की बात करेंगे। नाभि टलने पर पेट पर पड़ने वाले योगा व्यायाम करें, इससे शीघ्र नाभि टलना जो है ठीक हो जाता है। और दोस्तों, इस तरह के जो है ते हैं पाँच से पाँच तरीके सात से दस मिनट के अंतराल में करें, नाभि एक दो दिन में अपनी जगह स्थित केंद्र पर आ जाएगी। अब दोस्तों, परहेज की बात करें, नाभि टलने पर क्या खाएँ क्या ना खाएँ। दोस्तों, नंबर एक की बात करेंगे, पेट होने, पेट दर्द होने पर गुड़ और सौंफ को मिलाकर दो वक्त सुबह शाम सेवन करें। जब आपके पेट में दर्द हो तो गुड़ और सौंफ मिलाकर खाएँ। दोस्तों, नंबर दो की बात करें, तेज मसाले वाली चीज़ें कभी नाभि टलने के दौरान बंद कर दें। नंबर तीन, एक चम्मच आंवले के रस में पाँच से छः बूंद अदरक का रस मिलाकर सेवन करें। नंबर पाँच, एक चम्मच शहद और तुलसी पत्तों का रस सुबह मिश्रण सुबह शाम सेवन करें। नंबर पाँच, मूंग दाल खिचड़ी हल्की खाएं, सख्त और ज़्यादा खाने से बचें। तो दोस्तों ये हैं आपके नाभ डिगने के, नाभि टलने के बचाव की खाना, क्या खाना, परहेज और इसकी पहचान और इसका इलाज और ये क्या होता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।